एक तरफ सरकार ने जहां टोरिस्ट के लिए करोना रेपोर्ट की अनिवारता को खत्म करते हुए बॉर्डर खोल दिये हूँ लेकिन अभी हिमाचल के मंदिरों के कपाट बंद रहने से स्थानिय लोगों वर श्रद्धालू में काफी रोश है हलांकि बॉडर खोलने के बाद श्रद्धालू अपने गाड़ियों में चिंतपुनी मा के दरबार पहुंच रही है लेकिन मंदिर के कपाट बंद रहने से श्रद्धालू मा के दरबार आ रही है और बाहर से दर्शन करके ही लोट रही है वहीं करोना महमारी की आवाज रही को रोकने के लिए बॉडर पर RT-PCR की रेपोर्ट के साथ हिमाचल में एंटरी की शर्त को रखा गया था लेकिन अब सान्य दुकानदारों की माने तो जब करोना रेपोर्ट के बिना टोरेस्ट हिमाचल में एंटरी कर सकता है तो मंदिर के कपाट सरकार दर्शनों के लिए क्यों नहीं खोल रही है मंगलवार को भी कैश्वर धालू सक्रांती का दिन होने के चलते चिंतपुन्नी मंदिर पहुँचे हुए थे लेकिन मंदिर बंध रहने के कारण बाहर से ही दर्शन करके मायूस होकर वापिस घरों को लोटे है उधर पुजारी बारिदार सभा के प्रधान रविंदर छिंदा ने कहा कि मंदिर बंध होने को करीब दो महीने हो चले है और अब कोरोना बिमारी की रफ्तार भी थम गई है उन्होंने कहा कि मंदिरों के कपाट बंध रखने से दुकांदार वर्ग बड़ा ही परिशान हो चुका है उनको रोजी रोटी के लाले पड़ चुके हैं इसलिए सरकार को दुकांदारों को ध्यान में रखते हुए मंदिरों को श्रीग रखोलना चाहिए कि जब आपने सारे बॉर्डर खोड़ दिये हैं कोविट टेस्ट कोई नहीं हो रहा तो यहां चिंद्पुन्नी मंदर जो है माचल के मंदर है उनको भी जल्दी खुला जाए क्योंकि यातिरी लोग बरक बहुत उडास हो गए हैं सब लोकल परिवार भी जो हमां के जर्फिन करने जाते हैं क्योंकि वो सब बर्फिन में आगे हैं और दुकानदार जो है उनकी कोई सब क्वार्डर आप खोड़ दिये ISCUM नहीं कुल दिये हैं लेकिन यहां तो कोई दुकान नहीं खुली है नहीं कुछ है पर आज़ी आटो डीलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलेंच, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फेल्ड एक्जिक्यूटिव मोटर मक्यानिकोट ड्राइवर, शांदार करियर संभावना हैं, वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज, तो आज ही कॉल करें 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा, hr.goingmotor.com पर